हाई फ्रेंड्स वेलकम तो मैं चैनल तोड़े एगेन आम मेकिं अनादर वाल हैंगिंग फ्रम सीदी सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैंने एक ओल्ड सीदी को कले से सील करके जेसो लगा के प्रिपेर कर लिया है ड्राइ हो जाने के बाद सीदी को थोड़ा सा सैंड पेपर से सैंडिंग करके आम एप्लाइंग सम बैक ग्राउंड कालर यहाँ पर आप कोई भी कलर चूज कर सकते हो मैंने यही कलर चूज किया है अभी एया ड्राइ कले से मैं यहां पर गनेश जी का एक हेड क्रियेट करूंगी एक पने एक विए और लगे हैं यहां विए लुए अड्राइ लगए लगचार-ग्राइई टीओ से लगचार-गाराइड जबसेग एक सब़ान इंद पर चार्ण तरो by मैंने देख जी मैंने एक पलाइक लग्चार-ग्राइवा विएर टीज़ ख़ीर बॉग्चार टीज यहां पे मैं एक flower shape create कर रही हूँ with the help of the cardboard आप process video में follow करके देख सकते हो अभी इस cardboard को craft knife के मदद से कट करने के बाद I'm applying some masking tape on the edges so I can secure the edge एक CD को मैंने cardboard के उपर place करके एक circle ड्रॉ कर लिया है ताकि मुझे पता चले मुझे कितना तक texture paste को apply करना है अभी इसको dry हो जाने के लिए छोड़ देना है झाले मुझे के करेंजा है भी ताकि मुझे मुझे पता थे जाओ 1 गजाओ य अजाब कितना है एक अजाब करने के लिए जाओ लिए भी ऊज़ईगा जाओ फीजाओ के नहाँए गनेश जी की हैड ड्राइ हो जाने के बाद अभी गनेश जी को में कम्प्लीट करूंगी I am applying some acrylic paint to complete the process you can follow the process in the video I am the I am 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 झाल झाल how cute my Ganesh ji is looking what do you think guys please do let me know in the comment section below मुझे ये करते हुए बहुत मज़ा आ रहा है आप मुझे जरूर बताना आपको ये कैसा लगा अब मैं थोड़े थोड़े करकी यहाँ पे कुछ detailing आड़ करूँगी ताकि मेरे Ganesh ji को और भी cute लगे clay mold से जो floss बनता है ना guys जो बहुत ही pretty बनता है मैंने देखो यहाँ पे बनाया कितना cute लग रहा है मेरे floss और जो DIY lovers है ना उसके पास ऐसा mold तो एक होना ही चाहिए कितना है golden acrylic paint से मैंने border भी create कर दिया है बहुत ही beautiful लग रहा है मेरा borders लुप अरे भी बने ख cabinets तो बहुत है उसेल इंगे दो आसे डास तर स्पेप्या या लग भास एक पंव practicing झाल झाल जाल झाल एक लटकन और एक लूप बनाया है जो मैंने पीछे अटाच कर दिया ये पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाने के बाद सीडी को कार्डबूर के उपर स्टिक करना है विद दे हल्प अब अब अल परपस ग्लू मैंने थोड़ा सा हॉट ग्लू का भी इस्तमाल किया है लास्ट में मैं क्लियर वर्णिश अप्लाई कर रही हूँ ताकि मेरी ये पेंट जो है ये सिक्योर रहे सो आपको ये वीडियो कैसा लगा अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ही कर देना सो तुड़ एट लिए माइग्स वीडियो त्ल देन बावाई